जय श्री राधे दोस्तों, आज हम अपने टेरेस गार्डन पर उगाने वाले हैं ऐसी सब्ज़ी। हाँ जी, ये सब्ज़ी ही है। कई सारे लोगों को तो कई सारा कंफ्यूजन है कि beetroot फल है या फिर सब्ज़ी। तो आज मैं इसके बारे में जितनी भी जानकारी है वो भी लेकर आई हूँ और साथ में ये भी बताने वाली हूँ कि हम इसे क्रेट में किस तरह से लगा सकते हैं। क्रेट हो या फिर कोई अन्य पॉट, आपके पास कोई भी पॉट है या फिर कोई गमला है या फिर कोई बोरी वगैरह है या फिर कोई ग्रो बैग वगैरह है, कुछ भी है ना, तो उसमें हम beetroot को किस तरह से लगा सकते हैं। क्योंकि beetroot के ना कई ज़्यादा फ़ायदे हैं, मतलब कई ज़्यादा। अगर आप इसका सेवन हफ्ते में भी एक बार करते हैं ना, तो आप कई सारी बीमारियों से बच सकते हैं। ये कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी को भी हमसे दूर भगा देता है, नहीं होने देता है। ब्लड प्रेशर आजकल तो हर किसी का हाई रहता है <laughs> तो उसे भी ये कंट्रोल करने की क्षमता रखता है। और साथ में ये ब्लड, जैसे हार्ट में बीमारियाँ वगैरह हो जाती है ना, ब्लड फ्लो नहीं हो पाता है। क्यों नहीं हो पाता है? क्योंकि ब्लड थिक हो जाता है। तो ये ब्लड को थिन, मतलब खून को पतला करने का भी कार्य करता है। और इसमें कई सारे ऐसे पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं, जैसे पोटेशियम, आयरन और भी कई सारे, जो कि हमारे बॉडी को चाहिए होते हैं और ये सब कुछ इसमें पाया जाता है। और खून बनाने वाला जो हमारा हीमोग्लोबिन है ना, इसमें कई सारे, मतलब ऐसी कई सारी चीज़ें हैं जो कि हीमोग्लोबिन का निर्माण करके खून का भी निर्माण करती हैं। तो चलो अब जानते हैं कि इसे बनाना किस तरह से, मतलब लगाना किस तरह से है, हम इसे घर पर किस तरह से लगा सकते हैं। तो मेरे पास क्रेट था, इसमें मैंने टमाटर लगाए हुए थे। तो टमाटर मेरे को अच्छे नहीं लग रहे थे, वो ना ख़राब हो गए थे, पता नहीं उनमें जाले बहुत बन गए थे और टिड्डे वगैरह बहुत पड़ गए थे। तो मैंने आज क्या किया, टमाटर के पौधे मैंने कल के निकाल दिए थे और फिर मैंने आज मिट्टी निकाली और साथ में क्रेट साइड से टूटा हुआ था तो मैंने उसे इलेक्ट्रिकल स्टेप्स की मदद से बाउंड कर दिया। उसके बाद फिर मैंने सॉइल मिक्सचर बाहर निकाला, बोरी वो मैंने ऐसे ही डाल दी थी, मतलब पूरा कवर नहीं किया था, उसकी वजह से थोड़ी थोड़ी मिट्टी बाहर निकलती रहती थी। तो आज मैंने बोरी को भी सेट कर दिया। फिर मैंने सॉइल मिक्सचर निकाला, मतलब जो मिट्टी थी उसमें उसे निकाल के उसमें पोटेशियम ऐड किया, मतलब चूल्हे की राख। और साथ में मैंने गोबर के उपले को पानी में डिप करके रखा हुआ था, तो फटाफट से उसकी भुरभुरी खाद बनाई और उसे अच्छे से मिक्स करके अब मैंने डाल दिया इसमें। अब आपके दिमाग में ये बात आ रही होगी क्या ये इस क्रेट में उग जाएगा? तो इसका आंसर है हाँ जी, क्योंकि ना ये जड़ वाली सब्जी होती है, मतलब ये मिट्टी के अंदर उगते हैं, ठीक है। तो कंटेनर आपका गहरा होना चाहिए, ज़्यादा भी गहरा नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये ना मिनिमम साइज़ के होते हैं, ये नहीं कि बहुत ही बड़े होते हैं, ठीक ठाक ही होते हैं, ज़्यादा बड़ा पॉट नहीं चाहिए होता है। Crate is okay for that, मतलब क्रेट इसके लिए सही है, ठीक है।
तो मैंने भी सोचा कि पैसे पूसे खर्चने से अच्छा है, जो सब्ज़ियाँ नहीं चल रही हैं उनको निकाल देती हूँ और इसमें ही लगा देती हूँ। और इसके फ़ायदे भी काफ़ी ज़्यादा है, इसीलिए मैंने सोचा कि आज मैं यही लगाऊँगी। तो फिर मैंने सारा सॉइल मिक्सचर इसमें डाल के इसको बराबर करना शुरू कर दिया। और फिर बीज ना मेरी माताश्री लेकर आए थे हमारे यहाँ के लोकल शॉप से ही। आपको भी मिल जाएगा कहीं पे भी, हाइब्रिड सीड्स लीजिए और साथ में ना डेट आपने चेकआउट कर लेनी है कि पिछले साल के तो नहीं है, फ्रेश ही लेने हैं, मतलब जो क्या बोलते हैं उसे ताज़े ताज़े वही लेने हैं कि जो न्यू ब्रांड हो, ब्रांड नहीं यार, न्यू न्यू हो वो लेना है, ठीक है, कि एक्सपायर ना होगी हो। और उसमें दवाइयाँ वगैरह भी लगाई जाती है ना बीज में, ताकि बीज की जो स्टोरेज कैपेसिटी है वो बढ़ जाए। इसीलिए अगर पुराने होंगे तो वो तो घट गई होगी और उसकी वजह से फिर बीज भी ख़राब हो जाता है। तो अब मैंने किया क्या कि थोड़ा ना आ, मतलब प्लेस, मतलब जैसे हम पालक वगैरह लगाते हैं ना वैसे नहीं लगाने, जैसे मैंने आपको कहा ना ये जड़ों वाली है तो इसके नीचे उगेगा वो फल सब्जी जो भी है, तो उसको उसे स्पेस चाहिए ना फिर, इसीलिए आपने डिस्टेंस बना के लगाना है। तो मैंने टोटली ना छः से सात बीज लगाए, इनमें से भी मैं कुछ बीजों को ट्रांसप्लांट कर दूंगी क्योंकि कुछ उग भी नहीं सकते हैं ना, ऐसी कंडीशंस हो जाती है पैदा। तो मेरे पास आज बीज अमृत भी नहीं था, इसीलिए मैंने डायरेक्ट ऐसे ही लगा दिया और फिर मिट्टी की एक लेयर बिछा दी। अब आप सभी बताइए आप कब उगाने वाले हो आप इसे अपने गार्डन में। और तीन महीने के बाद इसकी हार्वेस्टिंग लेने लायक हो जाती है। मतलब बस आपने इसकी अच्छे से इस तरह से लगा देना है, केयर करनी है, अच्छे से केयर भी नहीं, ठीक ठाक ही करना है। और ये ना पाँच छः पाँच से छः दिनों में उग जाता है, मतलब बीज जर्मिनेट होने लग पड़ते हैं। तो अब हम भी नोटिस करेंगे कि हमारे बीज कब जर्मिनेट होंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय श्री राधे।